प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी सॉल्व करेंगे राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण द्वारा दिए गए टेस्ट पेपर, कक्षा है तीसरी एवं चौथी, विषय है गणित। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए, सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए। पहला प्रश्न है बच्चों, छूटी हुई संख्या लिखिए। 200, 202, 204, यानी कि सब में हम दो दो जोड़ रहे हैं। तो 204 में दो जोड़ेंगे तो कितना होगा? 206। दी गई संख्याओं को घटते क्रम में लगाओ। बच्चों, घटते क्रम में यानी बड़े से छोटे। तो यहाँ हमारा सबसे बड़ा ये होगा, इससे छोटा 621, फिर है 511 और 133। तो यही हमारा सही उत्तर होगा तीसरा। मेरा इकाई का अंक चार है, इकाई का अंक मेरा चार है, मेरा दहाई का अंक इकाई के अंक से तीन ज़्यादा है। तो चार में हम तीन जोड़ेंगे तो कितना आएगा? सात। मैं संख्या क्या हूँ? मैं संख्या हूँ चौहत्तर। सत्तानवे में कितना जोड़े कि सौ हो जाए? तो बच्चों देखिए, सौ में से हम सत्तानवे को घटाएंगे तो यहाँ आया तीन, या फिर हम सत्तानवे में सौ बनाने के लिए तीन को जोड़ के देखेंगे तो ये आया तीन। तो हमारा सही उत्तर है तीन। अगला है नौ सौ निन्यानवे से एक ज़्यादा क्या होगा? नौ सौ निन्यानवे से अगर हम एक ज़्यादा देखेंगे, इसमें एक जोड़ेंगे तो ये होगा एक हज़ार। सात सौ रुपये में पचास रुपये जोड़ दिए जाएँ तो कितने रुपये हो जाएंगे? अब बच्चों देखिए, सात सौ में अगर पचास रुपये जोड़ दिए जाएंगे तो ये होगा सात सौ पचास। पिचहत्तर, सत्तर, पैंसठ, साठ। तो पिचहत्तर, पिचहत्तर में से पाँच घटाए तो सत्तर, सत्तर में से पाँच घटाए तो पैंसठ। इसी तरह पैंसठ में से पाँच घटाए तो साठ और साठ में से पाँच घटाए तो पचपन। तो पचपन हमारा सही उत्तर होगा। एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? तो बच्चों एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होंगे? तो एक मीटर में एक हज़ार सेंटीमीटर होंगे। ठीक है, सॉरी सौ सेंटीमीटर होते हैं, सौ सेंटीमीटर होंगे। एक वर्ग में भुजाओं की संख्या कितनी होगी बच्चों? एक वर्ग में, एक वर्ग, ये एक वर्ग हमारा हुआ, इसमें भुजाओं की संख्या कितनी होगी? एक, दो, तीन, चार। चार चार हैं तो यहाँ लिखेंगे चार। आठ सौ बीस के बाद आने वाली संख्या लिखो। आठ सौ बीस के बाद क्या आता है बच्चों? आठ सौ बीस में एक जोड़ेंगे तो उत्तर आएगा आठ सौ इक्कीस। लीप वर्ष में कितने दिन होते हैं? तो लीप वर्ष में तीन सौ छियासठ दिन होते हैं। तीन भुजाओं वाली आकृति को क्या कहते हैं बच्चों? तीन भुजाओं वाली आकृति को हम बोलते हैं त्रिभुज। दस प्लस बासठ प्लस चौंतीस कितना होगा बच्चों? एक सौ छः।
चार अंकों की सबसे छोटी संख्या पर सही का निशान लगाएं। तो बच्चों, चार अंकों की सबसे छोटी संख्या होती है एक हज़ार। पाँच सौ पचास में से एक सौ छियासी घटाने पर आपको कौन सी संख्या मिलेगी? तो देखिए बच्चों, यहाँ दस हो जाएगा, यहाँ चार। दस में से छः गए चार, चार में से आठ नहीं जा सकता, हासिल। चौदह में से आठ गए छः, चार में से एक गए तीन, तो हमारा सही उत्तर हुआ तीन सौ चौंसठ। ठीक है, आया सभी को समझ में अच्छे से? तो इस तरह से आप सभी को ये WORKSHEET हल करनी है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। तो बच्चों आप सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर कमेंट लिख के बताएं कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और सभी मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी का बच्चों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।